हेलो स्टूडेंट्स आज अपन पढ़ेंगे एसएस में चैप्टर वन के न्यू वर्ड्स। देखो, यहाँ पे मैं आपको कुछ न्यू वर्ड्स बता रही हूँ मतलब जिसके मीनिंग्स होते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, जैसे स्पेरिकल। अब स्पेरिल को, स्पेरिकल कैसा होता है? ऑफ़ राउंड शेप मतलब जो गोल शेप में होता है उसे अपन क्या बोल सकते हैं? स्पेरिकल। फिर नेक्स्ट क्या है? जियोइड, अर्थ लाइक शेप, मतलब जो अर्थ का जो शेप होता है ना, वो किस टाइप से रहता है? जियोइड। एक्सप्लोरर, एक्सप्लोरर को क्या बोलते हैं अपन? ट्रेवलर, मतलब जो यात्रीगण रहते हैं ना, उन्हें क्या बोलते हैं? ट्रेवलर भी बोल सकते हैं, फिर एक्सप्लोरर। वोएज मतलब जर्नी, जो अपन जर्नी करते हैं, जो यात्रा जर्नी होती है ना, उसे अपन क्या बोलते हैं? वोएज। सर्वाइव यानी कि लिव, जहाँ लोग जीवित रहते हैं। एक्वेटिक, बिलोंगिंग टू वाटर, मतलब पानी से संबंधित। ठीक है, ये आपके क्या थे? कुछ न्यू वर्ड्स थे। अब अपन क्या करेंगे? Fill in the blanks with the correct words from the bracket. यहाँ पे क्या फिलिंग द ब्लैंक्स दे रखे हैं। देयर आर प्लानेट्स, तो क्या होते हैं? इलेवन प्लानेट्स होते हैं या एट प्लानेट्स होते हैं? मैंने आपको चैप्टर में समझाया था। तो कितने प्लानेट्स होते हैं? एट। तो अपन यहाँ क्या लिखेंगे? एट पे राइट लगा देंगे और आपको यहाँ पे क्या लिखना है? एट। तो ये स्पेलिंग आप यहाँ लिखोगे। ठीक है। अब the shape of the earth is, earth का शेप कैसा है? राउंड है या फ्लैट है? तो अर्थ का शेप कैसा है? राउंड है। तो ये राउंड पे अपन ने टिक लगाया, आपको यहाँ पे राउंड लिखना है। All living things on earth, सारे लिविंग थिंग्स अर्थ पर क्या करते हैं? डांस या सर्वाइव? डांस करते हैं या सर्वाइव करते हैं? तो क्या करते हैं? सर्वाइव करते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा? Survive. A large part of the earth is covered by, जो अर्थ का जो बड़ा पार्ट है वो किससे कवर्ड है? क्लाउड्स या पानी, मतलब बादलों से कवर है या फिर पानी से? तो काई से कवर है? वाटर से। तो अपन यहाँ वाटर पर टिक लगाएंगे। ठीक है। The solid outer layer of the earth is known as the crust या डस्ट। अर्थ का जो सॉलिड आउटर लेयर पार्ट है वो क्या होता है, उसे क्या बोलते हैं अपन? क्रस्ट। तो अपन यहाँ पे क्रस्ट पर टिक लगाएंगे। ठीक है। अभी अब फिलिंग द ब्लैंक्स है, ये आपको अपनी फेयर कॉपी में करना है, चैप्टर वन एस एस की कॉपी में। तो अब एस एस की कॉपी में चैप्टर वन डाल के, उनका नाम डाल के, फिर फिलिंग द ब्लैंक्स डाल के आपको ये करना है। ठीक है। और ये साथ में फिर आपको लर्न भी करना है, तो राइट एंड लर्न ये आप लोगों का होमवर्क है। ठीक है। Thank you and have a nice day.